तो आपात काल की पचासवी बरसी पर आज बीजेपी का देश में विरोध प्रदर्शन है बीजेपी आज देश भर में विरोध कारक्रम आयोजित कर रही है कॉंग्रेस के सत्तावाद को बीजेपी बेनकाप करने के त्यारी में हैं बीजेपी मुख्याले में जेपी नड़ा, बीजेपी के रास्टी ये द्यक्ष उन्होंनी भाशन भी बीजेपी मुख्याले में जेपी नड़ा का भाशन देश भर में आपात काल की पचास्वी बरसी पर बीजेपी कारक्रम आयोजित कर रही है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पीत हैं जो लोग भारत की लोगतांत्रीक परमपराओं पे निश्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है भारत के लोगतांत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के संविधान को पूरी तरह नकार दिया गया था संविधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गये थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोकतंत्र को पूरी तरह दबोच दिया गया था इमर्जंसी के यह पचाच साल इस संविधान की रक्षा करते हुए भारत के लोकतंत्र लोकतंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए देश वासी संकल पर लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा जो पचाच साल पहले की गई थी आपात काल को भी समझ लेते हैं चलिए ग्राफिस के जरीये भी हम समझते हैं 25 जून 1975 को पूर परधान मंतरी इंद्रा गांधी ने आपात काल देश में लगा दिया था पॉइंटर्स के तोर पर समझते हैं इन चीजों को पहला पॉइंट दूसरी बात यहां पर बिना केबिनेट की मनजूरी के आपातकाल का फैसला उस दोरान ले लिया गया पूर प्रदान मंतरी इंद्रा गांधी के जरिये तीसरा देश के कई बड़े नेता इस दोरान जेल में डाल दिये गए नकेवल नेता, पत्रकार, वकील, सामाजिक कारेकरता, फिल्म अबिनेता, आपातकाल लगने से देश रातो रात पूरा देश जेल खाने में तबदील हो गया पत्रकारता जिसकी दुहाई दी जाती, लोकतंत्र के चोथे स्थम के तौर पर वो अपनी बाते तक आरसस की बात करें उस पर पूर्ड प्रतिबंध लगा दिया गया इस दौरान, रास्टिय स्वें सिवक संकी हम बाते करें, उसकी कारेकरताओं को जेल में ठूस दिया गया प्रमुख अकबारों के कारेयलों में बिजली कार्ट दी गई और अगर कोछ छपना होता था, तो सरकार की मनजूरी से ही छपना होता था साथवा पॉइंट, जेपी समेत करीब एक लाख राजनीतिक विरोधियों को जेल में डाल दिया गया था जेपीकार समेत एक लाख राजनीतिक विरोधियों जेल में डाले गए, लगबग 200 पत्रकार भी इस दौरान जेल में डाल दिये गए, जो प्रभावी पत्रकार थे, देश के नामी पत्रकार थे, उन्हें भी जेल में डाला गया जिससे खबरें बाहर न जा सके, 60 लाग से ज्यादा लोगों की जोरान नस्बंदी तक करवा दी गई वो एक मुहिम चली थी तब और दस्वां पॉइंट 21 महीने बाद 23 मार्च 1977 को आपातकाल हड़ गया था यहीं 21 महीने तक देश ने वो दौर देखा जब यह समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर क्या इस्थिती हो गई है आखिर देश किस राह पर जा रहा है मेरे साथ खास महमान इस वक जुड़ रहे हैं सूर प्रिकाश मैथल मेरे साथ नेता बीजेपी जुड़ रहे हैं मेरे साथ विजेप कोशिक नेता कॉंग्रेस इस वक जुड़ रहे हैं और मेरे साथ आश्तो शर्मा वरिष्ट पत्रकार के तोर पर जुड़ रहे हैं